नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग कंप्यूटर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहे थे UPSSSC JE examination के लिए। और देखिए अभी तक जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किया प्रीवियस ईयर पेपर का, तो वो जो है हमने इसका एक अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है। तो आप लोग जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो आप लोग देखिए वहाँ जाकर प्रीवियस सारे वीडियो को देख सकते हो। और देखिए दोस्तों, हमने जो है इसका आपका PDF भी प्रोवाइड कर दिया है UPSSSC JE examination के लिए, जिसमें कि आपका नॉन टेक के जो सब्जेक्ट है आपके, जैसे कंप्यूटर का आपका है, इसके अलावा जनरल इंग्लिश का है, इसके अलावा देखिए हिंदी का है आपका, और साथ में जो है आपका जनरल स्टडी का है। तो इन सब का हमने पूरा कंप्लीट PDF नोट्स आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है, जिसमें कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो रहेंगे और साथ में आपका जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो सारा आपका रहेगा टॉपिक वाइज। तो आप लोग जो है इनसे अपना प्रिपरेशन कर सकते हो, अभी भी आपके पास टाइम है। तो आप लोग के पास जो है जितने भी समय रिमेनिंग है तो उसमें आप लोग कम टाइम में अपना रिवीजन कर सकते हो। इसमें हमने सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को ऐड किया हुआ है। और इसके साथ में देखिए हमने जो एक कोर्स भी लॉन्च किया हुआ है यहाँ पर आपके लिए, जिसमें कि आपका जो नॉन टेक्निकल का जो पोर्शन है आपके, जैसे हिंदी, इंग्लिश, जनरल स्टडी और कंप्यूटर, तो इन सब का जो है आपको इसमें इन डेप्थ आपको मिल जाएगा, और वो भी टॉपिक वाइज, और साथ में आपको जो है PDF भी आपको मिल जाएंगे इसी के साथ में। तो इसके लिए जो है आप लोग हमारा ऐप डाउनलोड करना SIRJEE CLASSES के नाम से, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। या तो फिर आप लोग, अ, गूगल प्ले स्टोर में भी जाके आप लोग ऐप डाउनलोड कर सकते हो, और आप लोग जो है स्टोर सेक्शन में चले जाना, रजिस्टर करने के बाद वहाँ पे आपको कोर्स ये दिख जाएगा, उसमें वहाँ जाके आप लोग इनरोल हो सकते हो। और जो लोग भी कॉम्प्रिहेंसिव में एक ही जगह पे जो है तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग इससे अपना कर सकते हो। तो लिंक आपको इसका देखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है आपका जो पूछा गया था प्रीवियस ईयर में कि when sending an email the dash line describe the contents of the message। तो देखिए जब भी हम किसी को ईमेल सेंड करते हैं हम लोग, तो कौन सा लाइन जो है जो डिस्क्राइब करता है मैसेज का कंटेंट के बारे में। तो देखिए यहाँ पे दिया आपको सब्जेक्ट टू या फिर कॉन्टैक्ट, इसके बाद सीसी आपका दिया हुआ है। तो इसके देखिए रिगार्डिंग हम लोग यहाँ पे जो ईमेल के बारे में देखते हैं हम लोग। अब जैसे देखिए आप किसी को भी मेल करते हो तो उसमें जो आपका ये सारा ऑप्शन आपका ओपन होता है। न्यू मैसेज आप जब भी किसी को आप सेंड करते हो तो इसमें देखिए पहला आपका आता है फ्रॉम। तो फ्रॉम देखिए ये आपका होता है कि जो पर्सन भेजने वाला होता है, जैसे सपोज कि हम ईमेल भेजते हैं आप लोगों को, तो यहाँ पे क्या होगा, ये मेरा एड्रेस होगा ईमेल का। और इसके बाद टू है आपका आता है, तो टू में देखिए ये होता है कि जब भी हम किसी को ईमेल भेजते हैं तो वहाँ पे उसका रेसिपेंट का एड्रेस तो होगा ही होगा। तो टू में आपका होता है रेसिपेंट का एड्रेस जिसको हम सेंड करना चाहते हैं। और इसके बाद देखिए ये दो ही ऑप्शन आपने देखा होगा, लेकिन इसमें एक और आता है आपका सीसी और बीसीसी का भी आपका रहता है। तो देखिए ये जो है आपका सीसी और बीसीसी, जब लोग आप लोग इसे ओपन करोगे तो ये भी आपका ओपन हो जाएगा। आप लोग एक बार ट्राई करके देखना अपने ऐप में, या फिर जो आपका ईमेल आईडी का जो भी होगा सर्वर, या फिर आप लोग जो मेल आपका होगा जहाँ पे भी, वहाँ से आप लोग ओपन करके देखना है इसको। तो ये आपका सीसी और बीसीसी भी ओपन होती है। तो देखिए यहाँ पे जो सीसी है इसका मतलब होता है कार्बन कॉपी, और दूसरा आपका बीसीसी इसका मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। तो ये फुल फॉर्म आपको सबसे पहले याद रखना है। अब यहाँ पे हम लोग समझते हैं कि इसका मतलब होता क्या है।
अब आपको देखिए बल्क मैसेज भेजनी होती है तो आप क्या करोगे यहाँ पर कि जैसे आपको बल्क मैसेज भेजना रहता है ना, तो उसके अंदर में आप जो है यहाँ पे बीसीसी करके भेज देते हो जितने भी एम्प्लॉय रहते हैं या फिर आपके अंडर में जितने भी काम करने वाले रहते हैं। तो आप देखिए बीसीसी करके अगर आप भेजोगे ना किसी को, तो यहाँ पे जो है आपका रेसिपेंट का मतलब जिसने भेजा हुआ है तो वो जो है उसका यहाँ पे पता नहीं चलेगा, मतलब जिसने सेंडर का जो सेंड जिसने किया वो उसका एड्रेस नहीं रहता है इसके अंदर में, पता नहीं चलेगा किसने भेजा हुआ है। तो बल्क मैसेज भेजने के लिए बीसीसी का यूज़ किया था और सीसी के अंदर में जो है इसके अंदर में भी हम लोग मैसेज भेज सकते हैं, लेकिन इसमें क्या होगा आपका यहाँ पर कार्बन कॉपी के अंदर में कि इसमें जो है शो कर देगा कि किसने ये भेजा हुआ है, मतलब कि इसके अंदर में जिसने भेजा हुआ है सेंडर का एड्रेस इसके अंदर में रहेगा आपका। लेकिन अगर बीसीसी करके भेजोगे तो इसमें नहीं रहता है। और जनरली देखिए ये आप लोग एक एम्प्लॉई का जैसे होते हैं ना एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर में, तो आप उसका एग्जांपल के थ्रू समझ सकते हो। जैसे अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है तो उसके अंदर में जैसे बॉस होंगे, उसके नीचे मैनेजर होगा और मैनेजर के अंदर में एम्प्लॉई होंगे। अब सपोज यहाँ पे मैनेजर है तो ये अगर कोई एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता है अपने एम्प्लॉई के साथ में भी और बॉस के साथ में भी, तो अब यहाँ पे देखिए क्या है कि हम लोग जैसे किसी का भी ऑप्शन यूज करके सेंड कर सकते हैं, टू का भी, सीसी का भी, बीसीसी का भी। लेकिन बल्क मैसेज भेजने के लिए सपोज मैनेजर को अगर भेजना होगा एम्प्लॉई को, तो वो जो है यहाँ पे टू या सीसी का यूज़ ना करके वो बीसीसी का करेगा, ताकि वो जो है बल्क मैसेज भेज सके सभी को। और यहाँ पे जो है जिसने भेजा हुआ है, जो पर्सन जिसने भेजा है उसका एड्रेस इसके अंदर में नहीं रहती है, ब्लाइंड कॉपी का ब्लाइंड जो आपका रहता है यहाँ पे ब्लाइंड कार्बन कॉपी के अंदर में। लेकिन जो यहाँ पे सीसी आपका है, अगर ये मान लीजिए मैनेजर को बॉस को भेजना होगा तो यहाँ पे बीसीसी का यूज़ नहीं करेगा, वो सीसी का यूज़ करेगा, क्योंकि इसके अंदर में एड्रेस तो होना ही चाहिए, निश्चिंत होना चाहिए, क्योंकि उसको पता होना चाहिए कि किसने ये भेजा हुआ है। तो यहाँ पे एक रिस्पेक्ट देने के लिए सीसी का यूज हम लोग करते हैं, ना कि बीसीसी का। तो ये जो है आप लोग एक एग्जाम्पल के थ्रू समझ गए होंगे। तो आई होप कि ये सारा पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर हम लोग जैसे बीसीसी का यूज उस केस में करते हैं जब हमें बल्क मैसेजेस भेजने होते हैं, बल्क ईमेल भेजने होते हैं। अप्रॉक्सीमेटली मान लीजिए फोर हंड्रेड पीपल को भी उससे अधिक भेजने होंगे, तो इस केस में बीसीसी का यूज़ किया जाता है। और यहाँ पे नीचे आपको होता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट मतलब कि किस टॉपिक पे जो है आप भेजना चाहते हो ईमेल किसी पर्सन को, तो वो आपको हो जाता है, इसका हेडिंग आप मान के चल सकते हो। और नीचे जो है आपका रहता है ये इसके अंदर में मैसेज एरिया, जिसके अंदर में आप टाइप कर सकते हो कुछ भी टेक्स्ट अपना। और इसके साथ में देखिए जैसे कि आपका इधर ऑप्शन बहुत सारा अवेलेबल होता है आपके, जैसे अटैच करने के लिए फाइल्स हो गया या कोई लिंक हो गया जो आप इसके साथ में अटैच करके देना चाहते हो, तो ये सारा चीज़ जो है आप ऐड कर सकते हो ईमेल में। तो देखिए ये जो है आपका पूरा ईमेल के बारे में था। इसके अलावा जो है आपको और भी जानने होंगे ईमेल के बारे में, जैसे कि ईमेल क्या होता है, इसके अंदर में यूजर नेम और जो रहता है आपका बाद में जो एक होस्ट नेम आपका रहता है उसके बीच में सेपरेशन कैसे होता है, तो ये सारे डिटेल में जानने के लिए जो आप लोग कोर्स में एनरोल हो सकते हो, वहाँ पे हमने इसको अच्छे से समझाया हुआ है। एक एक टॉपिक आपको समझने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ था क्वेश्चन आपका कि जब भी आप जैसे ईमेल सेंड करते हो किसी पर्सन को, तो कौन सा लाइन डिस्क्राइब करता है मैसेज का कंटेंट के बारे में। तो यहाँ पे मैसेज का कंटेंट क्या है, उसका पर्टिकुलरली जो टॉपिक है वो चीज़, तो ये देखिए सब्जेक्ट में मेंशन हम लोग करते हैं। तो जब भी हम मैसेज करेंगे, मतलब सेंडिंग करते हैं, ईमेल करते हैं किसी को, तो उसमें कौन सा लाइन डिस्क्राइब करे कंटेंट मैसेज का, तो वह है आपका सब्जेक्ट। सब्जेक्ट में हम लोग लिख देते हैं कि कंटेंट एक्चुअली इसमें है क्या। और यहाँ पे जैसे टू है तो टू के अंदर में हम लोग करते हैं, जैसे किसी पर्सन को हमें भेजना होता है तो वो होता है उसका एड्रेस हम लोग डालते हैं। कंटेंट्स तो आपका ये मैसेज ही हो गया और सीसी मतलब कि कार्बन कॉपी आपका हो गया। तो आई होप कि यहाँ सबको क्लैरिटी हो गया होगा। तो ये जो है ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा कि जो कि सब्जेक्ट लाइन डिस्क्राइब करता है मैसेज का कंटेंट के बारे में। अगला देखिए क्वेश्चन है कि which of the following operations is safe if an email from an unknown sender is received. तो इनमें से कौन सा एक ऑपरेशन है जो कि एक सेफर है। अगर मान लीजिए हमें ईमेल प्राप्त होता है कोई एक अननोन सेंडर से रिसीव हुआ है हमें, तो, तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि open it to know about the sender and answer it, यानी कि हमें उसे ओपन करना चाहिए और जो है देखना चाहिए कि किसने ये सेंड किया हुआ है। तो देखिए कोई भी अगर आपको अगर ईमेल आता है कोई भी अननोन पर्सन से, तो उस केस में ये कभी भी सेफ आपका तो होगा नहीं कि हम उसे ओपन कर दे और जाने कि किसने भेजा हुआ है और उसका आंसर भी कर दे, तब तो ये तो और ब्लंडर मिस्टेक आपका हो जाएगा। तो ये सेफ तरीका नहीं है। अगला देखिए दिया हुआ है कि डिलीटेड आफ्टर ओपनिंग इट. तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि हमें डिलीट कर देना चाहिए ओपनिंग करने के बाद। तो देखिए अगर वो स्पैम होगा, स्पैम ईमेल होगा, अगर आपने उसे ओपन कर दिया उसके बाद आप डिलीट कर रहे हो तो उससे जो है कोई फ़ायदा होने वाला, क्योंकि ऑलरेडी उसने जो मकसद था उसका वो पूरा हो चुका है, क्योंकि वो जो था कि ईमेल आप ओपन करो और वो जो है स्प्रेड कर दे। तो ये जो है आपका क्या है, वो भी ऑप्शन आपका सही नहीं है, मतलब ये जो है ऑपरेशन सेफ नहीं है अगर कोई आपको अननोन सेंडर से ईमेल आती है तो। अगला दिया हुआ है कि डिलीटेड विदाउट ओपनिंग इट, यानी कि उसे ओपन किए बिना ही उसे डिलीट कर देती है। ये देखिए सबसे सेफेस्ट रहेगा आपका अगर आपको अननोन पर्सन से ईमेल आती है तो। तो ये जो है आपका सही आंसर यहाँ पर होगा, तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। बाकी अब और भी ऑप्शन आप देख लो, जो सुटेबल लगे आपको वही आंसर करना है। दिया हुआ है कि open it and try to find out who the sender is, यानी कि हमें उसे ओपन करना चाहिए और फाइंड आउट करना चाहिए कौन सेंडर ने भेजा हुआ है। तो देखिए ये चीज़ करने के लिए ज़रूरत भी नहीं है, अगर आप ये जान भी लो किसने भेजा हुआ है तो उसमें कोई फ़ायदा होगा नहीं, क्योंकि वो उसका काम था स्पैम फैलाना, स्पैम करना, तो वो तो ऑलरेडी सक्सेस हो चुका है। उसके बाद जान के भी आपको, जान के भी आपको कोई बेनिफिट होने वाला नहीं है। तो यही चीज़ दिया जाता है। सबसे सेफेस्ट तरीका क्या होता है कि आप जो है उसे डिलीट कर दो ओपन किए बिना ही, बिना ओपन किए ही आप उसे पहले ही डिलीट कर दो, ताकि जो है उसका मकसद पूरा ना हो जिसने भी सेंड किया हुआ। अगर कोई अननोन सेंडर से आपको अगर ईमेल आती है तो, तो इस तरीके से यहाँ पे बेस्ट आंसर जो आपका होगा तो है ऑप्शन सी।
अगला देखिए क्वेश्चन है आपका कि sending an email is similar to, जैसे हम लोग ईमेल भेजते हैं किसी को तो ये जो है आपका सिमिलर किसके है। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ writing a letter, drawing a picture या टॉकिंग ऑन द फोन या सेंडिंग ए पैकेज। तो देखिए जब ईमेल सेंड करते हैं हम लोग तो ये जो है जो हम लोग पत्र लिखते थे पहले, तो ये जो है आपका उसी के ही जैसा है आपका, बट यहाँ पे हम लोग क्या है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हम लोग लिखते हैं, यानी कि ऑनलाइन मोड से हम लोग सेंड करते हैं किसी को भी। तो ये जो है आपका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन वन आपका हो जाएगा यहाँ पर कि जो सेंड करते ईमेल ये आपको सिमिलर है किससे, जब हम लोग लेटर लिखते हैं किसी को भी उसी के जैसा आपका ये भी रहता है। अगला देखिए है कि what is included in an email address. तो ईमेल एड्रेस के अंदर में क्या इंक्लूड आपका रहता है, तो यहाँ पे देखिए दिया आपका domain name followed by users name या users name followed by domain name, users name followed by postal address या फिर users name followed by street address. तो देखिए इसके रिगार्डिंग जो है आपको यहाँ पे जानना होगा कि जैसे ईमेल एड्रेस जो रहता है आपका तो उसके अंदर में क्या इंक्लूडेड रहते हैं। तो देखिए कोई भी आपका ईमेल आईडी होता है ना तो उसके अंदर में एक ईमेल एड्रेस तो आपका होना ही चाहिए, क्योंकि बिना ईमेल एड्रेस का आप कैसे जानोगे ये किसका हमको मतलब किस किसके पास हमको सेंड करनी है। तो जैसे ही आप कोई ईमेल आईडी आप बनाते हो तो आपको देखिए इस तरीके का फॉर्मेट आपको देखने को मिलता है। आप चाहे कोई भी आप सर्वर से आप बनाओ अपना ईमेल आईडी, तो उसमें जो है दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट आपके होते हैं। एक आपका होता है उसके अंदर में यूज़र नेम, दूसरा होता है आपका होस्ट नेम। और जैसे यूज़र नेम है आपका और होस्ट नेम है, तो इन दोनों के बीच का जो सेपरेशन होता है तो वह आपका एट द रेट सिंबल से। तो ये जो है एक स्पेशल फॉर्मेट है, कोई भी ईमेल आईडी आपका रहता है तो आपका जो है उसके अंदर में यूज़र नेम और और होस्ट नेम तो रहेगा ही रहेगा। यूज़र नेम आपका कुछ भी हो सकता है, ये आप लोग अपने अकॉर्डिंग बना सकते हो यहाँ पे। जैसे मेरा ईमेल आईडी है M K eight nine eight two seven five, तो ये मेरा क्या हो गया यूज़र नेम हो गया। और इसके बाद जो एट द रेट सिंबल है आपका, इसके बाद का जो पोर्शन रहता है जैसे जी मेल डॉट कॉम है, तो ये है होस्ट नेम, यानी कि डोमेन नेम भी से बोलते हैं हम लोग। होस्ट नेम मतलब कि जिसमें आपका ईमेल आईडी का जो सर्वर है वो स्टोर्ड है, मतलब आपका जो कंटेंट स्टोर्ड रहते हैं तो वो होता है होस्ट नेम। होस्ट नेम यहाँ पे आपका देखिए कुछ भी हो सकता है, जीमेल हो सकता है, याहू हो सकता है, याहू मेल हो सकता है, या फिर आउटलुक आपका हो सकता है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पर आपका होस्ट नेम। लेकिन यूजर नेम ये आपका रहेगा, ये जो है आप लोग इसको चेंज अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं या कर सकते हो। और देखिए स्पेसेस जो है अलाउड नहीं रहते ईमेल एड्रेस के अंदर में, मतलब अब ईमेल आईडी आप जब भी बनाते हो तो उसके अंदर में आपका देखिए जो है स्पेस कहीं भी अलाउड नहीं रहता। हालाँकि आप इसमें अंडर स्कोर का आप यूज़ कर सकते हो। तो ये जो है आपका ईमेल के बारे में कुछ स्टैंडर्ड फॉर्मेट है। और भी डिटेल में जानने के लिए जो आप लोग क्लास में एनरोल हो सकते हो तो वहाँ पे आपको पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको देखिए यही पूछा था क्वेश्चन में कि what is included in an email, email address में आपको क्या रहता है, तो उसमें देखिए क्या रहेगा आपका उसके अंदर में, जैसे यूजर नेम रहेगा और उसके बाद फॉलो करता है डोमेन नेम के साथ में। तो पहले यूजर नेम रहेगा, उसके बाद एट द रेट सिंबल, फिर इसके बाद आपका होगा डोमेन नेम। तो यहाँ पे देखिए पहला दिया हुआ था domain name followed by user name, ये तो उल्टा ही दिया हुआ है, तो ये गलत होगा। अगला दिया हुआ है कि user name followed by domain name, तो ये सही ऑर्डर है आपका। तो क्या होगा ऑप्शन टू राइट आंसर।
और बाकी देखिए थ्री में दिया हुआ users name followed by postal address, postal address तो होता ही नहीं है। इसके अलावा दिया हुआ users name followed by street address, तो ये भी देखिए होता ही नहीं है। तो इस तरीके से क्या होगा, ऑप्शन टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि which of the following can not be part of an email address. तो इनमें से कौन सा जो है एक ईमेल एड्रेस का पार्ट नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है period, at the rate symbol या स्पेस या फिर अंडर स्कोर। तो देखिए दोस्तों इसमें दिया हुआ है कि कौन सा पार्ट नहीं हो सकता ईमेल एड्रेस का। तो पीरियड जैसे डॉट आपका रहता है तो ये जो है डॉट हम लोग लगा सकते हैं, हम लोग ईमेल आईडी एड्रेस जब भी हम लोग बनाते हैं तो आप लोग डॉट लगा सकते हो। एट द रेट सिंबल तो रहता ही है आपका, अंडर स्कोर भी रहता है, लेकिन स्पेस जो है अलाउड आपका नहीं रहता है। तो ये जो है पार्ट नहीं होता है ईमेल एड्रेस का। तो क्या होगा, ऑप्शन सी, ऑप्शन थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट याद रखने होंगे जो हमने आपको बताया हुआ है। User name at the rate symbol के बाद आपका होस्ट नेम रहेगा, उसमें जो है आपका स्पेसेस अलाउड नहीं होते हैं। अगला देखिए दिया हुआ है कि storage area for email address is called. तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि जैसे कोई भी ईमेल आपका रहता है तो उसमें जो आपको एक स्टोरेज एरिया दिया था जहाँ पे आपका ईमेल स्टोर रहती है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, फोल्डर बोलते हैं, फाइल बोलते हैं, या फिर मेल बॉक्स बोलते हैं हम लोग, या फिर डायरेक्टरी हम लोग बोलते हैं। तो देखिए इसे जो है सिंपली मेल बॉक्स आपका बोला जाता है, यहीं पे आपका जो स्टोर रहता है सारे ईमेल। तो क्या होगा, ऑप्शन थ्री राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए दिया हुआ है कि storage area for email message is called. तो ये देखिए वही सेम क्वेश्चन है आपका, तो मेल बॉक्स आपका हो जाएगा। तो आपको देखिए अच्छे से टॉपिक को समझना है और इसके बाद जो है क्वेश्चन भी आपको करना है। तो क्वेश्चन देखिए इजीली आपका बन जाएगा, टॉपिक पे क्लियरिटी आपका है तो क्वेश्चन आपका इजीली बन जाएगा, आपको जो है कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इसीलिए आपका ज़्यादा इंपॉर्टेंस है टॉपिक को समझने के लिए। क्वेश्चन तो आप लोग कितना भी कर लोगे, रटोगे तो आपको वैसे काम नहीं बनेगा। तो हमने इसी के लिए जो है डिटेल में इसका कोर्स भी लॉन्च किया हुआ है, तो आप लोग इसमें एनरोल हो सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और ये सारा कंटेंट जो है पीडीएफ में भी आपको मिल जाएंगे। तो हमने आपको जो है सारे फैसिलिटी यहाँ पे प्रोवाइड किए हुए हैं, आप लोग जैसे पढ़ना चाहो वैसे कर सकते हो, बट आपका मेन मोटिव होना चाहिए नॉलेज गेन करना और साथ में जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर करना, न कि आपको जो है सिंपली रटना है इसे या फिर जो है क्वेश्चन को ही याद करके जाना है। कॉन्सेप्ट आपका क्लियर रहेगा तो क्वेश्चन किसी भी टाइप का है आप लोग इजीली बना लोगे। तो आई होप कि ये सारा जो है पोर्शन आपको समझ में आया होगा। तो हम लोग इसी तरीके से जो है आगे भी लेक्चर्स को कंटिन्यू रखेंगे। और देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट PDF है आपके नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो इन सब का जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।